पिछले कुछ दिनों से Nagpur शहर के विभिन्न हिस्सों से चौराहों पर लगे सीसीटीवी कैमरों की बैटरियां चोरी होने की घटनाएं सामने आ रही थी। ऐसे में पुलिस ने सघन जांच शुरू की। इसी बीच सक्करदरा पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफ्तार कर 11 मामलों का भांडाफोड़ किया। आरोपियों में चार कबाड़ी हैं। ये लोग बैटरियों में सीसा निकालकर बेचा करते थे। आरोपियों के नाम नितिन रामचंद्र साहू, मुकेश साहू, रितेश राठौड़, राजकुमार साहू और संतोष साहू बताए गए हैं। पुलिस ने बताया कि नितिन, मुकेश, राजकुमार और संतोष पेशे से कबाड़ी है। वहीं रितेश कबाड़ी मुकेश के यहाँ ड्राइवर है। वो एक पिकअप थ्री व्हीलर में चोरी की बैटरियों को इनके यहाँ पहुंचाता था। सीसीटीवी कैमरों के मेंटेनेंस करने वाले अधिकारी अरविंद कुमार ने बिंजानी कॉलेज के पास बने चौराहे के सीसीटीवी कैमरों की बैटरी शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज कराया था। पुलिस इसी मामले की जांच कर रही थी। वहीं अन्य जगहों पर भी सीसीटीवी कैमरों की बैटरियां चोरी होने के मामले सामने आ रहे थे। पुलिस ने खुफिया तौर पर जांच शुरू की और चारों कबाड़ियों तक पहुंची। उनके पास से सत्तर बैटरियां, एक पिकअप थ्री व्हीलर, चार दोपहिया वाहन जब्त किए गए। पुलिस पूछताछ में हैरान करने वाली जानकारी मिली कि आरोपी सीसा धातु के लिए ये बैटरियां चुराते थे। ये काफी महंगी बिकती है। इसके बाद उनकी निशानदेही पर 176 किलोग्राम सीसा भी जब्त किया गया। इस प्रकार पुलिस ने कुल तीन लाख साठ हजार रुपए का माल जब्त किया। जांच में ये भी पता चला कि आरोपियों ने आठ थाना क्षेत्रों के तहत आठ चौराहों से बैटरियां चोरी की थी। इस प्रकार पुलिस ने 11 मामलों का खुलासा किया। इनमें सक्करदरा तहसील और नंदनवन में दो दो मामले, जबकि सदर, बजाज नगर, बर्डी, अंबाझरी में एक एक मामला दर्ज है।